जय भोलेनाथ। वैशाख महीने के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी इस बार रविवार के दिन पड़ रही है। ऐसे में वैशाख का पहला प्रदोष व्रत रवि प्रदोष व्रत होगा। रवि प्रदोष व्रत रखने से सुख, शांति और समृद्धि की प्राप्ति होती है। सुख, सौभाग्य और आरोग्य के लिए रवि प्रदोष व्रत रखना बहुत ही शुभ रहता है। प्रदोष व्रत में भगवान शिव का पूजन शाम को प्रदोष काल के समय अनिवार्य रूप से करना चाहिए। चलिए आपको बताते हैं प्रदोष व्रत की तिथि और इस दिन रहने वाले प्रदोष काल के समय के बारे में। रविवार के दिन पड़ने वाले प्रदोष व्रत में भगवान शिव के साथ ही सूर्य देवता की पूजा भी करनी चाहिए। सूर्य देवता को अर्घ देने से जीवन के सारे दुख दूर हो जाते हैं। प्रदोष व्रत के दिन स्नान करके साफ हल्के रंग के वस्त्र पहने, फिर भगवान शिव के समक्ष घी का दीपक जलाएं। 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। इस दिन भगवान शिव के साथ ही पूरे शिव परिवार का पूजन करना चाहिए। भोग में मौसमी फल या दूध से बनी मिठाइयों का भोग लगाना चाहिए और कपूर जलाकर आरती करके फिर व्रत प्रारंभ करना चाहिए। दिन भर उपवास रखना चाहिए और इस उपवास में आप एक समय फलाहार कर सकते हैं। दिन में आप पानी का या चाय का सेवन कर सकते हैं। शाम को प्रदोष काल के समय से पहले एक बार स्नान करके और उसके बाद यदि हो सके तो आसपास के मंदिर में शिवलिंग पर एक लोटा जल जरूर चढ़ाएं। ऐसा करने से कुंडली में जो भी ग्रह दोष हैं वो दूर हो जाते हैं। भगवान शिव को पंचामृत से स्नान कराएं। उसके बाद शुद्ध जल से स्नान कराकर भगवान शिव को चंदन का तिलक लगाएं, धूप दीप से पूजन करें और गाय के दूध से बनी खीर का भोग भगवान शिव को लगाना चाहिए। आसन पर बैठकर शिवाष्टक का पाठ करना चाहिए। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करने से सारे विघ्न और दोष दूर हो जाते हैं। भगवान शिव से सच्चे मन से प्रार्थना करनी चाहिए। वैसे तो भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों के मन की बिना कहे ही जान लेते हैं, इसलिए आप केवल सच्चे मन से पूजा करें, भगवान स्वयं ही आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी 5 मई रविवार की शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से और समाप्त होगी 6 मई सोमवार की दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर। इस तरह से 5 मई रविवार को रवि प्रदोष व्रत रखा जाएगा। प्रदोष व्रत में भगवान शिव को बेलपत्र, भांग, धतूरा अर्पित करके शमी के पौधे और बेल वृक्ष के नीचे दीप जलाना चाहिए। अब जानिए इस दिन रहने वाले मुहूर्तों के बारे में। 5 मई रविवार को सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर बावन मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर अठारह मिनट से पाँच बजकर छह मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा और अमृत काल दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट से पाँच बजकर दो मिनट तक रहेगा।
राहु काल दोपहर साढ़े चार से शाम छह बजे तक रहेगा। इस दिन प्रदोष काल का समय शाम छह बजकर सात मिनट से सात बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। शाम की पूजा आप इस शुभ मुहूर्त में जरूर करें और इसके बाद से आप कभी भी व्रत का पारण कर सकते हैं। मान्यता है कि प्रदोष काल में सच्चे मन से पूजा करने या मंत्र का जाप करने से जो भी मनोकामना है वो बहुत जल्दी पूर्ण हो जाती है। पूजा करते समय ओम नमो भगवते रुद्राय इस मंत्र का जाप करना चाहिए और ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् इस मंत्र का यथासंभव जाप कर सकते हैं। रुद्राक्ष की माला यदि आपके पास हो तो आप रुद्राक्ष की माला से भी जाप कर सकते हैं। व्रत की कथा के बिना पूजा अधूरी होती है। इस दिन हमारे चैनल पर व्रत की कथा भी सुनाई जाएगी। आपसे अनुरोध है कि आप कथा भी जरूर सुनिएगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।